Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC GD का 7 फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 7 फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC GD कांस्टेबल से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि अक्टूबर 2022 में उत्तर प्रदेश के किस पूर्व मुख्यमंत्री का जो है निधन हो गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि अक्टूबर 2022 में जो है उत्तर प्रदेश के पूर्व सीएम और समाज पार्टी के संस्थापक मुलायम सिंह यादव का जो है बेरासी साल के उम्र में जो वो निधन हो गया है। तो मुलायम सिंह यादव आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय ने जो है नर्मदा नदी के किनारे किसके साथ युद्ध लड़ा था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि पुलकेशिन द्वितीय ने जो है 618 ईस्वी में नर्मदा नदी के तट पर जो है ये हर्षवर्धन से युद्ध लड़े थे। तो हर्षवर्धन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो। और देखिए मैं आपको बता दूं कि इसके प्रीवियस शिफ्टों में जो है आपसे प्रश्न यहाँ से बन चुके हैं, जैसे कि पूछा गया था कि पुलकेशिन द्वितीय और हर्षवर्धन का जो युद्ध है ना ये किस नदी के तट पर हुआ था, तो ये आपका नर्मदा नदी के तट पर हुआ था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। और किस ईस्वी में हुआ था, तो ये आपका 618 ईस्वी में हुआ था। इसके अलावा पुलकेशिन द्वितीय ये जो है किस वंश का शासक था, तो ये आपका चालुक्य वंश का जो है ये राजा था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि ये जो आपका चेराव है ना ये किस राज्य का लोक नृत्य है। तो देखिए ये जो आपका चेराव है ये मिजोरम राज्य का जो है लोक नृत्य है, तो मिजोरम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। देखिए इस आ, इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका चेराव नृत्य है ना इसे बांस नृत्य के रूप में भी जो है वो जाना जाता है। इसके अलावा मिजोरम के अन्य नृत्य की बात कर तो आपका खुल्लम, सरलाम काई, छई छलम और मिजो, ये सब जो आपके मिजोरम के जो है अन्य पारंपरिक नृत्य हैं। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि अमेरिका के शिकागो में किस भारतीय ने जो है ये भाषण दिया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 11 सितंबर उन्नीस सौ तिरासी को जो है शिकागो अमेरिका में विश्व धर्म सम्मेलन में जो है ये स्वामी विवेकानंद ने जो है ये भाषण दिया था। तो स्वामी विवेकानंद आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि गोपिका वर्मा ये जो है किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है। तो देखिए ये जो आपका गोपिका वर्मा है ना ये मोहिनीअट्टम शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है। तो मोहिनीअट्टम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सुल्तान जौहर कप ये जो है किस खेल से संबंधित टूर्नामेंट है। तो देखिए ये जो आपका सुल्तान जौहर कप है ना ये आपका हॉकी टूर्नामेंट से संबंधित है। तो हॉकी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि बलुआ पत्थर ये जो है किस प्रकार के चट्टान का उदाहरण है। तो देखिए ये जो आपका बलुआ पत्थर है ना, ये आपका सेडिमेंट्री रॉक यानी अवसादी चट्टानों का जो उदाहरण है। तो अवसादी चट्टान आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले अवसादी चट्टान ये जो है किसे कहा जाता है, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि प्रकृति के कारकों द्वारा निर्मित छोटे छोटे चट्टान किसी स्थान पर जो है वो जमा हो जाते हैं और बाद में जो आपका रासायनिक प्रतिक्रिया या फिर अन्य कारणों से जो है ये जो आपका परत होता है ना, ये आपका ठोस रूप में जो है ये आपका निर्मित हो जाता है और इन्हें जो है अवसादी चट्टान यानी सेडिमेंट्री रॉक कहा जाता है। सेडिमेंट्री रॉक के अन्य उदाहरण की अगर मैं बात कर लूँ तो देखिए बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, स्लेट, कांग्लोमेरेट, नमक की चट्टान और सेल खरी, ये सब जो आपके अवसादी चट्टान के जो है उदाहरण है। इसके अलावा बात कर ले आग्नेय चट्टान के बारे में, तो यहाँ से भी जो आपके प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रश्न ये पूछा जाता है कि मैग्मा या लावा के जमने से कौन सा चट्टान बनता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि मैग्मा या लावा के जमने से जो है आपका इग्नियस रॉक यानी आग्नेय चट्टान बनता है। और आग्नेय चट्टान के उदाहरण की अगर मैं बात कर लूं तो ग्रेनाइट, बेसाल्ट, पैग्माटाइट, डायोराइट और ग्रेबो, ये सब जो आपके हैं ना आग्नेय चट्टान के उदाहरण है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि हीरो इंडियन सुपर लीग यानी आईएसएल के जो है ये जो आपका एटीके का जो क्लब है ना ये कहाँ का है। तो देखिए ये जो आपका हीरो इंडियन सुपर लीग में ये जो आपका एटीके क्लब है ना ये आपका कोलकाता का है। तो कोलकाता आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले आईएसएल यानी हीरो इंडियन सुपर लीग के बारे में, तो देखिए ये जो आपका आईएसएल है ना ये आपका भारत का बेजोड़ फुटबॉल जो है ये आपका टूर्नामेंट है, जिसकी शुरुआत जो है ये आपका 12 अक्टूबर 2014 को हुआ था। और इसके पहले संस्करण की विजेता की बात कर ले तो देखिए आईएसएल 2014 का जो पहला संस्करण हुआ था ना, इसमें जो है एटीके ने जो है फाइनल में केरला ब्लास्टर्स को जो है वो हरा दिया था। यानी जो आपका पहला संस्करण हुआ था 2014 में, इसका जो विजेता रहा था वो आपका एटलेटिको डी कोलकाता रहा था। वहीं अगर वर्तमान की बात कर ले तो वर्तमान में आपके 2021-22 में जो आईएसएल के विजेता रहे ना वो आपके हैदराबाद एफसी रहे हैं। और देखिए मैं आपको बता दूं कि हैदराबाद एफसी ने जो है फाइनल में पेनल्टी शूट आउट में जो है केरला ब्लास्टर को जो है एफसी को जो है वो 3-1 से हरा दिया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना। अगर उपविजेता पूछा जाए तो देखिए 2021-22 में जो आईएसएल के उपविजेता रहे हैं ये आपके केरला ब्लास्टर्स रहे हैं। इसके अलावा यहाँ से एग्जाम में एक प्रश्न और बनता है कि आईएसएल का जो सबसे ज़्यादा खिताब है ना ये किस टीम ने जीता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि आईएसएल का जो सबसे ज़्यादा खिताब है ये आपका एटलेटिको डी कोलकाता यानी एटीके क्लब ने जो है 3 बार जो है इसका खिताब जीत चुका है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि बुझे हुए चूने का जो है रासायनिक सूत्र पूछा गया था। देखिए यहाँ पर जो आपका रासायनिक सूत्र नहीं पूछा गया था, यहाँ पर जो आपका किसके मिश्रण से बनता है ये पूछा गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि आपका जो बूझा हुआ चूना है ना, ये आपका जो है बिना बूझे हुए चूने जिसे जो है कैल्शियम ऑक्साइड कहा जाता है, और वाटर को जब आप हीट करोगे ना तो हमें जो है बूझे हुए चूने जो है वो प्राप्त होते हैं। तो अगर आपका ऑप्शन में ये दिया गया था तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले बुझे हुए चूने का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो ये आपका सी ए ओ एच टू का होल ट्वाइस होता है। और इसके अगर रासायनिक नाम की बात कर ले तो देखिए बुझा हुआ चूने को जो है ये आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहा जाता है। और देखिए बुझे हुए चूने का जो इस्तेमाल है ना ये आपका इमारतों में गारे में किया जाता है, प्लास्टर और सीमेंट के लिए जो इसका उपयोग किया जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि भारत में पहली निर्वाचित जो लोकसभा ये जो अस्तित्व में है ना ये कब आया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 15 अगस्त 1947 को भारत के स्वतंत्र होने के बाद जो है उन्नीस सौ इक्यावन बावन में जो आपका आम चुनाव जो है वो देश में करवाया गया था, यानी पहला जो है लोकसभा चुनाव जो है आपका उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था। और पहली लोकसभा का जो गठन है ना ये आपका 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को जो है वो किया गया था। और ये जो आपका पाँच वर्षों की पूर्ण अवधि तक जो वो आपका चला था और 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को जो है इसे भंग कर दिया गया था। तो 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि रंगोली बिहू जो कि असम के प्रमुख त्योहारों में से एक है और इसे जो है किस नाम से जाना जाता है, यानी रोगाली बिहू का जो है दूसरा नाम पूछा गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि असम राज्य में जो है आपके तीन प्रकार के जो है वो बिहू मनाए जाते हैं। और पहला जो आपका रोगाली जो बिहू है ना इसे जो है बोहाग बिहू भी जो है वो कहा जाता है। तो बोहाग बिहू आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए ये जो आपका रोगाली बिहू है ना ये आपका अप्रैल के मध्य महीने में जो है असम में मनाया जाता है। इसके अलावा सेकंड बिहू की बात कर ले तो ये आपका काती बिहू जिसे जो है कंगाली बिहू के नाम से जाना जाता है। और ये जो आपका कार्तिक महीने यानी अक्टूबर मंथ में जो है इसे मनाया जाता है। इसके बाद जो आपका माघ बिहू जिसे जो है भोगली बिहू भी कहा जाता है। और ये जो आपका जनवरी यानी मकर संक्रांति 14 जनवरी को जो है ये आपका भोगाली बिहू जो है ये मनाया जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका त्रिपुरा उपचुनाव 2022 से आया था। विधानसभा क्षेत्र का नाम मुझे नहीं मिल पाया है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि त्रिपुरा उपचुनाव 2022 में जो है चार जगहों पर जो है आपका उपचुनाव करवाया गया है। और देखिए त्रिपुरा में अगरतला विधानसभा क्षेत्र उपचुनाव 2022 में जो है ये आपके सुदीप रॉय बर्मन जो है ये विजेता बने हैं। तो अगरतला विधानसभा क्षेत्र से अगर पूछा गया था तो सुदीप रॉय बर्मन आपका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बात कर ले त्रिपुरा में टाउन बारदोवाली विधानसभा क्षेत्र 2022 से जो है ये आपके मनिक शाह जो है यहाँ से विजेता बने हैं, जो कि त्रिपुरा के जो है वर्तमान में मुख्यमंत्री भी। इसके अलावा त्रिपुरा सुरमा विधानसभा उप उपचुनाव 2022 का अगर पूछा गया था तो देखिए त्रिपुरा सुरमा विधानसभा क्षेत्र उपचुनाव 2022 में जो है ये आपके स्वप्न दास पॉल जो है यहाँ से विजेता बने हैं। अगर जुबा राजनगर विधानसभा क्षेत्र का पूछा गया था तो यहाँ से जो विजेता हैं ये आपके मलीना देवनाथ बने हैं। तो इनमें से जो भी प्रश्न पूछा गया था मैं आपको सारा बता दिया हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि खाक में मिलना मुहावरे का अर्थ पूछा गया था। तो देखिए खाक में मिलाना मुहावरे का जो सही अर्थ होता है ना वो आपका नष्ट कर देना होता है। तो नष्ट कर देना आपका करेक्ट आंसर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि नौ दो ग्यारह हो जाना मुहावरे का अर्थ पूछा गया था। तो देखिए नौ दो ग्यारह हो जाना मुहावरे का जो सही अर्थ होगा ना वो भाग जाना होगा। तो भाग जाना आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका जो है अमृत का पर्यायवाची शब्द पूछा गया था। तो देखिए अमृत का जो पर्यायवाची शब्द होता है ना वो आपका सुधा, सोम, पीयूष और अमीय होता है। तो ऑप्शन में आपका पीयूष दिया गया था, तो पीयूष आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए एक क्वेश्चन जो आपका मौलिक कर्तव्य से पूछा गया था, एग्जैक्ट प्रश्न मुझे मिल नहीं पाया है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मौलिक कर्तव्य को जो है सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा जो है हमारे संविधान में 10 मौलिक कर्तव्यों को जो है वो जोड़ा गया था। और वर्तमान में जो मौलिक कर्तव्यों की संख्या है वो आपका 11 है। और ग्यारहवां जो मौलिक कर्तव्य है ना ये आपका छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के माध्यम से जो है ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य को जो वो जोड़ा गया था। और ये जो आपके मौलिक कर्तव्य ये किस अनुच्छेद में है, तो ये आपके इक्यावन ए अनुच्छेद में है। वहीं अगर भाग की बात कर ले तो भाग चार के ए में है। इसके अलावा बात कर ले मौलिक कर्तव्य को जो है किस देश के संविधान से लिया गया है, तो ये आपका रूस देश के संविधान से लिया गया है। तो इन्हीं में से जो आपका कोई प्रश्न पूछा गया था, तो इतने प्रश्न जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि 100% रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह एसएससी के पल पल की अपडेट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.